कल भी मैंने इसी चैनल पर दो मैच की प्रेडिक्शन दी थी, प्रेडिक्शन शानदार गई और फैंटेसी में भी हम वन साइड मैच विन किए। तो आज भी हम इसी तरह की प्रेडिक्शन आपको क्लियरली देंगे। देखो, आज का मैच यूरो कप ऑफ फुटबॉल का क्वार्टर फाइनल का मैच है और आज का मैच दोनों टीम के लिए मस्ट विन गेम है। जो इस मैच को जीतेगी वो टीम सीधा सेमीफाइनल खेलेगी, जो हारेगी इस यूरो कप से बाहर हो जाएगी। तो करो या मरो का मुकाबला है। तो आज के मैच में कौन सा प्लेयर गोल मारेगा और किस प्लेयर का असिस्ट आएगा और वो कौन-कौन से खिलाड़ी हैं जो बिना गोल के भी पॉइंट देते हैं और टीम के लिए 90 मिनट तक खेलते हैं। तो ऐसे हर एक प्लेयर्स के बारे में मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा, बस आप वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखना। ओके, तो दोस्त आज का जो मैच है इंग्लैंड और स्विट्जरलैंड के बीच में खेला जाएगा। तो दोनों टीम में से आज के मैच में कौन सी टीम एक स्ट्रॉन्ग टीम और कौन सी टीम एक वीक टीम है, इस टॉपिक पर हम डिटेल्स में चर्चा करेंगे और ये टॉपिक भी काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग रहेगा। तो चलिए सबसे पहले हेड टू हेड मैचेस को देखेंगे। इन दोनों टीम के बीच में अब तक लास्ट छह हेड टू हेड मैच खेले जा चुके हैं। छह में से पांच मैच इंग्लैंड की टीम जीती है और एक मैच ड्रॉ खेला है। अभी तक एक भी मैच लॉस नहीं किया। अटैकिंग गेम अगर इंग्लैंड का स्विट्जरलैंड के सामने देखें तो 1.5 के एवरेज से गोल करने का रेशो है। डिफेंसिव गेम देखें तो 0.5 के एवरेज से टीम गोल कंसीड करती है। तो कहना का मतलब जब भी इंग्लैंड स्विट्जरलैंड के सामने मैच खेलती है, इंग्लैंड ही मैच को जीतती है, हर मैच में गोल स्कोर भी करती है और डिफेंस से जल्दी से गोल कंसीड भी नहीं करती। अब हम बात करें जो लास्ट मैच हुआ था इन दोनों टीम के बीच में एक फ्रेंडली मैच था, उस मैच को दोनों टीम ने अच्छा खेला। अगर देखा जाए तो स्विट्जरलैंड स्विट्जरलैंड की तरफ से एक गोल जरूर आया, लेकिन इंग्लैंड ने बदले में दो गोल स्कोर किए। और उससे पिछला मुकाबला नेशंस लीग का मैच हुआ था 2019 में इन्हीं दोनों टीम के बीच में। वो मैच फुल टाइम तक डिफेंसिव ड्रॉ रहा, बाद में मैच पेनल्टी तक गया, पेनल्टी में इंग्लैंड की टीम सिक्स फाइव से जीत गई। और उससे पिछले अगर हम तीन मैचेस पर और नजर डालें तो तीनों मैच में इंग्लैंड की टीम वन साइड जीती है, हर मैच में गोल स्कोर भी किया है और डिफेंस से गोल तक कंसीड नहीं किया। और उससे पिछला मुकाबला 2011 में खेला गया था, यूरो कप का ही मैच था, दोनों टीम ने उस मैच को अटैकिंग ड्रॉ खेला, दोनों की तरफ से दो दो गोल आए, डिफेंस वाइज भी दो दो गोल कंसीड किए गए। तो कह ये कहना कोई हार्ड नहीं है कि इंग्लैंड की टीम आज के मैच में भी एक सॉलिड, एक मजबूत टीम है मैच को जीतने के लिए। तो दोस्त अब बात ये आती है कि मैच का प्रेडिक्शन क्या होगा, मतलब कौन सी टीम कितने गोल करके इस मैच को जीतेगी। तो चलिए सबसे पहले एनालिसिस करेंगे आज के मैच में कौन सी टीम एक फेवरेट टीम है। तो सबसे पहले हम आपको ये भी क्लियर कर दें, देखो इंग्लैंड फीफा वर्ल्ड रैंकिंग का अनुसार फिलहाल के टाइम पर फोर्थ पोजीशन पर है। और वहीं पर बात करें स्विट्जरलैंड फीफा वर्ल्ड रैंकिंग का अनुसार फिलहाल के टाइम पर 16 पोजीशन पर है। तो दोनों टीम की जो रैंक है उसमें काफी ज्यादा डिफरेंस है और डिफरेंस के मामले में आपको इंग्लैंड की टीम एक बेटर टीम देखने को मिलेगी एज कंपेयर टू स्विट्जरलैंड। तो इसीलिए इंग्लैंड एक फेवरेट टीम है। और हेड टू हेड में तो आपने देखा ही है कि दोनों टीम में से सबसे ज्यादा बेहतर रिजल्ट इंग्लैंड का टीम इंग्लैंड टीम का रहा।
तो दोस्त अब बात ये आती है कि मैच का स्कोर लाइन क्या होगा, मतलब कौन सी टीम कितने गोल करके मैच को जीतेगी। जैसे कि हमने इस यूरो कप में देखा है, फर्स्ट हाफ में इंग्लैंड ज़्यादा गोल मारती नहीं है, अधिकतर हमने देखे हैं कि सेकंड हाफ में गोल आते हैं। तो आज के मैच में उन प्लेयर्स को तो बिल्कुल नहीं लेंगे जो जल्दी सब्स्टिट्यूट हो जाते हैं, बल्कि उन्हीं प्लेयर्स को लेकर चलना है जो 90 मिनट खेलेंगे। ओके, तो अब बात आती है कि मैच का स्कोर लाइन क्या होगा। क्या स्विट्जरलैंड के लिए इस मैच में एक गोल दागने का मौका मिलेगा? I think no, क्योंकि स्विट्जरलैंड का अटैकिंग गेम अच्छा रहा है, लेकिन सामने इंग्लैंड है जो अपने डिफेंस से जल्दी से गोल कंसीड नहीं करती। तो I think आज के मैच में स्विट्जरलैंड गोल लेस रहेगी, जो मेरा मानना है। और इस मैच में इंग्लैंड की टीम के लिए दो गोल करना या एक गोल करना कोई भारी भरकम की बात नहीं है। तो ये मेरा प्रेडिक्शन है इस मैच को लेकर कि ये मैच 2-0 से इंग्लैंड की टीम जीतेगी। और हो सकता है कि स्विट्जरलैंड का एक गोल आ भी जाए, लेकिन चांस तो बहुत ही कम है। तो इसी प्रेडिक्शन को हमें अपनी फैंटेसी की टीम बनाने में यूज करना है। अब टीम में कौन-कौन से प्लेयर लेकर चलना है, किस प्लेयर को कैप्टन देना, किस प्लेयर को वाइस कैप्टन देना, ये जो सारी जानकारी रहेंगी ये आपको दोनों टीम की लाइनअप और प्लेयर के स्टैट के बेस पर दी जाएंगी। तो चलिए सबसे पहले लाइनअप पर फोकस करेंगे। तो आज के मैच में इंग्लैंड की लाइनअप कुछ इस प्रकार रहने वाली है। ये टीम 4-2-3-1 के फॉर्मेशन से प्लेइंग 11 में खेलती है और हर एक प्लेयर का स्टैट्स मैंने यहाँ पर आपको मेंशन किए हुए हैं। इस यूरो कप में इस टीम ने 4 मैच खेले हैं, चारों मैच में कौन सा प्लेयर ने कैसा परफॉर्मेंस किया। एग्जाम्पल के लिए जूड बेलिंगम टीम के लिए 4 मैच खेल चुका, चारों मैच में स्टार्ट किया है, ऑलमोस्ट हर मैच में 80 और 90 मिनट के बीच में खेला है, टीम के लिए 2 गोल कर चुका है, असिस्ट अब तक नहीं आया। तो इसी प्रकार आप हर एक प्लेयर का स्टैट्स को चेक कर सकते हो और यहाँ पर आप एवरेज देख सक-, देख सकते हो कि कौन सा प्लेयर का ज़्यादा चांस रहते हैं 90 मिनट खेलने का। ओके, अब हम लाइनअप का अनुसार प्लेयर को कैसे सेलेक्ट करें कि आज के मैच में कुछ इसी प्रकार की लाइनअप देखने मिलेगी। पिकफोर्ड एज अ गोलकीपर रहेगा, आपको इन्हें अगर ग्रैंड लीग की टीम खेल रहे हो तो कम से कम 20 में से 10 टीम में इनको लेकर चलना। ओके, बाकी समोर लीग में हम पिकफोर्ड को ड्रॉप करके चलेंगे क्योंकि इंग्लैंड की टीम बहुत अच्छी टीम है और अटैक से सामने वाले गोलकीपर को टेस्ट कर सकती है, तो इसलिए मैं पिकफोर्ड को ड्रॉप करके चला हूँ। अब हम बात करेंगे डिफेंस में, काइल वॉल्कर और क्रिन ट्रिपियर, ये दो फुल बैक रहेंगे और दो फुल बैक का इंटरसेप्शन, टैकल, पासस, की पास, कभी-कभी तो असिस्ट आने का भी काफी हाई चांस रहते हैं, तो इसलिए फुल बैक को बिल्कुल भी ड्रॉप नहीं करेंगे मजबूत टीम के। ओके, दो हम बात करेंगे दो सेंटर बैक के बारे में, मार्क गुही और जोहन स्टोनेस, ये दो सेंटर बैक हैं, पासस से पॉइंट अच्छे खासे देंगे। अगर इंग्लैंड की टीम वन साइड मैच जीती तब ये आपको क्लीन शीट के भी पॉइंट दे के जाएंगे और 90-90 मिनट भी खेलेंगे। तो दोस्त इन दो में से अगर किसी एक को लेना हो तो मैं अपनी टीम में अभी के लिए मार्क गोही को लेकर चलूँ क्योंकि जोहन स्टोनेस से ज्यादा पॉइंट गोही देगा। अभी के लिए मैं स्टोनेस को ड्रॉप करके गया हूँ। ओके, तो हम तीन डिफेंडर लेंगे इस टीम की तरफ से। अगर आपको लगता है कि ये मैच लो स्कोरिंग होगा तब आप अपनी टीम में जोहन स्टोनेस को पिक कर सकते हो। अगर क्लीन शीट मिली तो 20 पॉइंट तो उसी के हो जाएंगे और एक आध 20 पॉइंट बिना गोल के भी ये दे ही जाएगा, तो 40-45 पॉइंट हो जाएंगे अगर इंग्लैंड वन साइड जीती। तो आपको रिस्क लेना नहीं लेना वो आपको ऊपर डिपेंड है। ओके, माइनू भाई एज ए सेंटर मिडफील्डर है, गोल असिस्ट का चांस आर लेस। अगर ये गोल मारेगा तब इंग्लैंड इसी के गोल से जीतेगी, वरना किसी का गोल नहीं आएगा। क्योंकि मैंने यही जज किया है अब तक, जब भी माइनो गोल मारता है, चाहे क्लब लेवल पर हो चाहे नेशनल टीम के लिए किया हो गोल, ये अकेला ही टीम को जिताता है। अगर आपको ग्रैंड लीग टीम खेलनी है तो इसको एक दो टीम में कैप्टन जरूर रखना होगा, स्मॉल लीग में नहीं ले पाएंगे। डेक्लन राइस भाई one of the best defensive midfielder in my opinion. Okay, तो दोस्त मैं इनको बिल्कुल मिस नहीं करता क्योंकि फैंटेसी के नजरिए से ये प्लेयर बहुत अच्छा है। पॉइंट बिना गोल के कम से कम आज के मैच में भी 30 और 40 के बीच में दे जाएगा, तो ऐसे प्लेयर्स को तो ड्रॉप नहीं करेंगे। 90 मिनट भी फुल खेलेगा और असिस्ट का भी चांस रहेंगे, गोल भी लॉन्ग शॉट से कर सकता है, तो मैं लेकर चलता हूं इनको हमेशा। ओके, अब हम बात करें जो अटैकिंग मिडफील्डर हैं, Bukayo Saka, Jude Bellingham, Phil Foden. Obviously one of the best player in the world आपको एज ए अटैकिंग इंग्लैंड की तरफ से देख मिलेंगे। फिल फोडेन भाई बेहतरीन प्लेयर, विदाउट गोल पॉइंट देता, गोल असिस्ट का चांस तो पूरे रहते हैं, तो इनको लेकर चलूंगा। जूड बेलिंगम अगर आपने देखोगे इस यूरो कप में इस टीम के लिए 2 गोल कर चुका है, तो ऑब्वियसली बेहतर प्लेयर लास्ट मैच में भी इसी ने क्वालिफाई करवाया था इंग्लैंड को, तो ऑब्वियसली एक बेहतर प्लेयर कॉन्फिडेंस के साथ आज के मैच में भी कमबैक करेगा। बुकायो साका इस सीजन कुछ अच्छा नहीं किया यूरो कप में, हो सकता है कि आज के मैच में गोल कर जाए। अगर आपको लेना है तो ले सकते हो, नहीं लेना तो ड्रॉप कर देना। 90 मिनट का श्योर नहीं हूँ, लेकिन हर मैच में जब भी इसको इंग्लैंड की टीम ने मौका दिया है ये 80 मिनट जरूर खेला है या उससे ऊपर भी खेला है, कभी-कभी 90 मिनट भी खेला है। तो अगर आपको लगता है गोल आएगा तो you pick कर लेना, नहीं लगता तो ड्रॉप कर देना। ओके, हैरी केन इस टीम की तरफ से पेनल्टी टेकर भी है, अगर देखा जाए 2 गोल अब तक कर चुका है और यही सबसे ज्यादा अटैकिंग पोजीशन पे खेलेगा, तो इनको हम बिल्कुल भी मिस नहीं करेंगे। तो दोस्त अगर यही लाइनअप रही तो इंग्लैंड की तरफ से पोजीशन के अनुसार जो प्लेयर सेलेक्ट करेंगे, क्रिन ट्रिपियर, काइल वॉल्कर और मार्क गुही, ये 3 प्लेयर कंफर्म है। चौथा प्लेयर डेक्लन राइस, पांचवा player Jude Bellingham plus Harry Kane और छठा प्लेयर मैं अपनी टीम में फिल फोडेन को लेकर चला हूँ। ओके, बाकी प्लेयर्स मैंने ड्रॉप किए हैं। बुकायो साका आपके ऊपर डिपेंड है, जॉन स्टोनेस का लॉजिक मैंने आपको पहले ही बता दिया है, तो ये अभी के लिए सिलेक्शन है। बाकी कुछ भी चेंजेस होंगे तो मैं आपको लाइनअप दिखाई दूंगा जब फाइनल लाइनअप आएगी 1 घंटा पहले टेलीग्राम चैनल पर। आप हर एक प्लेयर का स्टैट्स भी चेक कर सकते हो। तो चलिए अब हम सामने वाली टीम की लाइनअप पर फोकस करेंगे, जो एक एक ऐसी टीम है जिसके बारे में हम ज़्यादातर नहीं जानते, जो ऑलमोस्ट मेंबर है वो नहीं जानते, लेकिन मैं आपको इन्फॉर्मेशन ऐसे दूंगा कि आप उनके बारे में भी जानोगे। हर एक प्लेयर का स्टेट्स चेक कर लो पहले। स्विट्जरलैंड की टीम ने इस यूरो कप में चार मैच खेले हैं, कौन सा प्लेयर ने बेटर परफॉर्मेंस किया। रेमो फ्री यूरो इस टीम की तरफ से चार मैच खेला, चारों मैच में स्टार्ट किया, ऑलमोस्ट हर मैच में अस्सी नब्बे मिनट तक खेला है, एक गोल कर चुका है, दो असिस्ट निकाल चुका है। तो इसी प्रकार आप प्लेयर का स्टेट्स चेक कर लेना। ओके, अब हम लाइनअप पर फोकस करेंगे। यान सोमेर एज अ गोलकीपर रहेगा और आज के मैच में स्मॉल लीग की टीम में इन्हीं को लेकर चलना है। ग्रैंड लीग में आप ले सकते हो पाँच छह ग्रैंड लीग की टीम अगर आप बीस टीम बना रहे हो तो। ओके, अभी के लिए मैं स्मॉल लीग में इनको लेकर चलूँ क्योंकि इंग्लैंड इसी को ज्यादा टेस्ट करेगी। अब हम बात करेंगे डिफेंस के बारे में। फेबियन शाकिर, मैनुअल अकांजी और रोड्रिगोज, ये दो तीन सेंटर बैक रहेंगे। जहां पर तीन सेंटर बैक हो तो इसका मतलब वो टीम काफी ज्यादा डिफेंसिव खेलती है, तो डिफेंस तो इस टीम का रही, रहेगा मजबूत, इसमें कोई शक नहीं। इंग्लैंड की टीम के लिए काफी मुश्किलें रहेंगी इस मैच में गोल करने की। ओके, और ये मैच एक्स्ट्रा टाइम तक भी जा सकता है, लेकिन हम डिफेंडर को नहीं लेंगे क्योंकि भाई इनमें ना ज्यादा पॉइंट कोई देता नहीं है। अगर किसी एक डिफेंडर का ज्यादा पॉइंट आता है वो आता है मैनुअल अकांजी का, जो पासेस से पॉइंट देता है, कभी-कभी इंटरसेप्शन टैकल भी कर लेता है। ओके, तो मैं एक डिफेंडर सजेस्ट करूंगा अकांजी, वरना बाकी को नहीं करूंगा। बात करें रीडर के बारे में, तो रीडर को ज्यादा सजेस्ट मैं बिल्कुल नहीं करूंगा क्योंकि सामने इंग्लैंड की टीम है, one of the best team है, तो इसको इतना ज्यादा चांस नहीं मिलेंगे। वहीं पर बात करें एबिस्चेर, अब तक इस यूरो कप में एबिस्चेर का परफॉर्मेंस काफी अच्छा आया है, एक गोल कर चुका है, चार अस-, दो असिस्ट निकाल चुका है और ऑलमोस्ट हर मैच में अस्सी नब्बे मिनट खेलता ही खेलता है, विदाउट गोल पॉइंट देता है, तो इनको मैं लेकर चला हूँ। ओके, रेमो इस टीम की तरफ से अब तक एक गोल दो असिस्ट निकाल चुका है, ऑलमोस्ट हर मैच में नब्बे मिनट खेलता है, विदाउट गोल पॉइंट भी देता है, तो इनको लेना क्या वजह है, इनको लेने की वजह यही है, तो इनको लेकर मैं जरूर चलूंगा। ओके, एबिस्चर और रेमो, इन दोनों प्लेयर्स को लेकर चलूंगा। बात करें इस टीम का जो कैप्टन है खाका, ये देखो भाई ऐसा प्लेयर है, गोल असिस्ट तो नहीं करता, सीधी सी बात है, गोल असिस्ट तो नहीं करता, नब्बे मिनट भी खेलता है, लेकिन बिना गोल के पच्चीस और तीस पॉइंट के बीच में दे जाएगा। अगर आपको लगता है कि कोई अटैकर फ्लॉप होगा तो आप इन्हें ले लेना, लेकिन स्मॉल लीग में मैं इनको ड्रॉप कर गया हूँ। ओके, अब हम बात करें इस टीम के लिए जो अटैकिंग खिलाड़ी आपको वारगास देखने मिलेगा, आप चाहे तो ट्राई कर सकते हो। वारगास ने इस यूरो कप में एक गोल एक असिस्ट निकाला है और ये इसी का यही है कि सेवेंटी सेवेंटी फाइव मिनट बाद सब्स्टिट्यूट हो जाता है और स्विट्जरलैंड टीम अगर इतने मिनट में गोल नहीं कर पाई और इसका कंट्रीब्यूशन नहीं आया तो ये ज़्यादा पॉइंट देगा नहीं। ब्रील एम्बोलो वैसे one of the best player मुझे लगता है, फैंटेसी नजरिए से जब भी मैं इसको अपनी टीम में लेता हूँ गोल असिस्ट जरूर करता है, जब नहीं लेता भाई फ्लॉप ही हो जाता है। मेरा इसका लॉजिक बहुत अच्छा है। ओके, तो आप चाहे तो ले सकते हो, लेकिन अभी के लिए मैं इनको भी नहीं ले पाऊंगा। हाँ, यहाँ पे वार्गेस और ब्रिल एम्बोलो, इन दो में से एक को सेलेक्ट करना हो तो मैं अपनी टीम में एम्बोलो अभी के लिए लेकर चला हूँ। ओके, बात करें एंडोय, ये इस टीम का जो स्ट्राइकर भूमिका निभाएगा। एंडोय ने भी इस सीजन में सिर्फ एक ही गोल स्कोर किया है और हर मैच में इसको मौका मिला है, कभी नाइन्टी मिनट भी और कभी सेवेंटी टू एटी मिनट तक। ओके, तो दोस्त अगर यही लाइनअप रही तो हमें लाइनअप के अनुसार प्लेयर को कैसे सेलेक्ट करना है, रेमो को रखना है।
एविस्चेर को रखना है, गोलकीपर रखना है और अभी के लिए ब्रील एम्बोलो को रख लेना है। अगर लगता है गोल नहीं मारेगा एम्बोलो, उससे ज़्यादा पॉइंट खाका दे जाएगा, तब इनको रखना। ओके, अगर आपको लगता है कि खाका भी नहीं चाहिए हमें, हेडर के जरिए सेट पीस के जरिए गोल आ सकता है, तो यहाँ से मैनुअल अकांजी को भी ले सकते हो। बाकी प्लेयर का स्टेट्स आपके सामने, आप चेकआउट कर लेना। तो दोस्त हमने दोनों टीम की लाइनअप देखी, लाइनअप के अनुसार प्लेयर को सेलेक्ट किया। अब उन्हीं प्लेयर्स को अपनी टीम में लेकर चलना है और उनमें से किसको कैप्टन देना है, किसको वाइस कैप्टन देना है। तो चलिए अब हम टीम पर फोकस करेंगे। उससे पहले दोस्त, अगर आपने हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसी प्रकार की हर रोज वीडियोज के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही में बेल आइकन ऑन करें ताकि आपके पास नेक्स्ट मैच की वीडियो की नोटिफिकेशन मिस ना हो। और हाँ, अगर आपको फुटबॉल की टीम बनानी नहीं आती तो आप इस वीडियो को जरूर चेक करना। मैंने इस वीडियो में वो सारी टिप्स एंड ट्रिक दी हैं जो फुटबॉल की टीम बनाने में यूजफुल है। ओके, तो आप इसको जरूर चेक करना, इस मैच में मतलब फुटबॉल टीम कैसे बनाई जाती है। और आपको मैं एक ऐसे एप्लीकेशन के बारे में बताऊंगा जहां पर आपको ना ही जीएसटी देनी पड़ेगी, ना ही आपको टीडीएस देना पड़ेगा, बल्कि जितना विनिंग करोगे उतना आप विड्रॉल कर लोगे। वो है विजन 11। फिलहाल के टाइम पर ये एक ऐसी एप्लीकेशन है जहां पर आपको एक रुपया का भी जीएसटी और टीडीएस पे नहीं करना पड़ेगा। तो आप जाइए डाउनलोड कीजिए, लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। और आप हमारा अगर प्रोमो कोड यूज करोगे CRICKETPOD के नाम से तो आपको पाँच सौ रुपये का कैश बोनस मिलेगा। और हर मैच में यहाँ पर हर मैच में एक फ्री एंट्री रहती है, तो आप हर रोज फ्री में भी खेल सकते हो, अच्छा खासा प्रॉफिट कमा देख सकते हो। जीएसटी फ्री है, टीडीएस फ्री है, और यहाँ तक कि जब अगर आप पैसा यहाँ पर ऐड करोगे ना तो पाँच पाँच परसेंट आपको रियल कैश ट्रांसफर आपके अकाउंट में हो जाएगा। ओके, बिल्कुल ट्रस्टेड ऐप है। मैं खुद इस, इसी ऐप पर खेलता हूँ क्योंकि फुटबॉल में हमको टीडीएस देना पसंद नहीं है, जीएसटी देना पसंद नहीं। हम जीते हज़ार रुपये आपको मिले सिर्फ सात सौ, तीन सौ काट ली कंपनी, तो उससे बेटर है कि हम वहाँ खेलें जहाँ पर एकदम ट्रस्टेड एप्लीकेशन हो और पैसा भी खर्च, हमारा पैसा भी ना कटे। तो वो है विजन 11। तो डाउन डाउनलोड कीजिए, लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में। ओके, तो अब हम अपनी टीम पर नजर डालें। तो आज के मैच में मैंने जो टीम बनाई है वो कुछ इस प्रकार है। अब इस टीम में बात की जाए तो कैप्टनसी मैंने जूड बेलिंगम को रखा है, वाइस कैप्टनसी हैरी केन को रखा है। लेकिन याद रहे दोस्त, हैरी केन को भी कैप्टन बना सकते हो क्योंकि ऐसे मैचेस में पेनल्टी बहुत मिलती है और हैरी केन पेनल्टी टेकर है तो भाई गोल भी मारेगा। लेकिन मैंने अभी के लिए वाइस कैप्टन इसलिए रखा है क्योंकि अगर गोल असिस्ट आए आए, लेकिन बेलिंगम भी गोल असिस्ट में कंट्रीब्यूशन रखेगा, विदाउट गोल पॉइंट देगा, तो इससे ज़्यादा पॉइंट दे जाएगा। ये मेरा अभी के लिए सोच है, लेकिन क्या पता लाइन अप आने के बाद बदल जाए। फिल फोडेन को मैंने एज ए प्लेयर लिया है, अभी वारगास को गलती से भी ले लिया है, लेकिन मैं अपनी टीम में ब्रील एम्बोलो को रखूंगा क्योंकि वो 90 मिनट तक खेलता है। ओके, बात करें रेमो को अपनी टीम में लिया, डेक्लन राइस को लिया। अगर आपको लगता है कि बुकायो साका गोल करेगा तो उनको पिक कर लेना।
एबिस्चेर को पिक किया है। डिफेंस में मैंने मार्क गोही, काइल वॉल्कर और क्रिन ट्रिपियर को लिया और यहाँ से गोलकीपर में सोमेर को रखा है। अभी के लिए वही प्लेयर्स मैंने लिए हैं जो 90 मिनट भी खेलेंगे, गोल असिस्ट का चांस भी रखेंगे और विदाउट गोल पॉइंट भी देंगे। तो I think यही बेस्ट प्लेयर है मेरे अकॉर्डिंग। लेकिन लाइनअप काफ़ी ज़्यादा मैटर रखती है फुटबॉल में, क्योंकि लाइनअप के अनुसार जो प्लेयर की पोजीशन रहेगी उसमें कुछ चेंजेस हुआ तो हो सकता है कि किसी एक प्लेयर का गोल ना आए, जैसे कि हैरी केन का नहीं आ सकता, क्योंकि प्लेयर के ऊपर डिपेंड रहता है। बैटल चलती है, जैसे क्रिकेट में जसप्रीत बुमराह के सामने कोई खिलाड़ी जल्दी नहीं टिक पाता, जैसे चहल के सामने ग्लेन मैक्सवेल नहीं टिक पाता, तो वैसे ही फुटबॉल में भी डिफेंस का अटैक रहता है। ओके, तो ये चीज़ हमें लाइनअप आने के बाद देखनी होती है। एक घंटा का मौका मिलता है, हम आराम से हर एक चीज़ को बारीकी से देखते हुए आपको फाइनल टीम Telegram Channel पर देते हैं। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है याद रहेगा ना, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टॉप का कमेंट में है, तो ज्वाइन कर लेना, आपको लिंक मिल जाएगा। और सर्च करके बिल्कुल ज्वाइन मत करना, क्योंकि बहुत सारे फेक चैनल आते हैं, उन सबसे बचने का आसान तरीका है जो मैंने लिंक दिया है टॉप के कमेंट में, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो आप ज्वाइन करना। आज के मैच में कौन सी टीम आप सपोर्ट कर रहे हो? मैं इंग्लैंड को कर रहा हूँ, क्योंकि इंग्लैंड में हैरी केन है, जूड बेलिंगम है, फिल फोडेन है, डेक्लन राइस जो one of the best defensive midfielder in my opinion, तो मैं उनको हमेशा सपोर्ट करता हूँ। तो आप किसको कर रहे हो बताइए कमेंट करके, कमेंट बॉक्स आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट खुला हुआ है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। और हाँ दोस्त, आज के मैच में क्या स्विट्जरलैंड की टीम गोल कर पाएगी? क्या इस वीडियो के बाद मैं ग्रैंड लीग की भी वीडियो अपलोड करूं आपको इसी मैच की, कि ग्रैंड लीग की टीम कैसे बनानी है विद कॉम्बिनेशन? अगर कमेंट रहा तो मैं आपको जरूर दूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टेक केयर, बाय।